Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
Adhiraj,
ये हमें क्या हो रहा है? ये कैसी अजीब सी शक्ति है जो हमें अपने अंदर महसूस हो रही है। हमें ऐसा क्यों लग रहा है कि तलवार हमारी है और इसको हाथ में लेते ही जैसे किसी दिव्य शक्ति ने हमारे अंदर प्रवेश कर लिया। अम्बे माँ का कंधा।
Adhiraj,
सुनो ना, सुनो ना, सुनो ना,
Adhiraj, Adhiraj, मैं यहाँ हूँ। Adhiraj, Adhiraj, मैं यहाँ हूँ।
सुनो ना, सुनो ना, सुनो ना, सुनो ना, ये सब क्या हो रहा है हमारे साथ?
Adhiraj, मैं आपकी Sunaina ही हूँ। मैं आपको सब कुछ बताऊंगी, पर अभी नहीं, अभी समय बहुत कम है। सबसे पहले मैं आपको उस मंत्रलेखा और उसकी खतरनाक योजना के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ।
माँ, Adhiraj आपको कब से ढूंढ रहा है, आपके कक्ष में आपकी प्रतीक्षा कर रहा है।
क्यों, उसे क्या हो गया? कनक, तुम यहीं रुको, हम अभी आते हैं। और आने के बाद अपनी आंखों के सामने इस Sunaina के शरीर को खाक कर देंगे। लेकिन ध्यान रहे, तब तक Sunaina की आत्मा या कोई और इस शरीर के आसपास नहीं आना चाहिए।
आप निश्चिंत रहिए, यहाँ कोई भी नहीं आएगा।
Adhiraj, आप तैयार नहीं हुए अब तक?
हम तैयार हो जाएंगे, पर उससे पहले हमें आपसे बात करनी है।
हाँ बोलिए, क्या बात है?
वो क्या है ना कि आप तो जानती हैं कि माँ की तबीयत ठीक नहीं है, वो बिस्तर से उठ नहीं सकती। अब तो हम चाहते हैं कि आप हमारे विवाह की सारी विधियां करें। अब आप भी तो हमारी माँ जैसी है ना।
हाँ, ये तो हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है।
मासी, पंडित जी आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। अब वो विवाह की विधियों के बारे में आपसे कुछ बात करना चाहते हैं।
अभी जाकर मिल लेते हैं उनसे। और बेटे, आप चिंता मत करो, सब अच्छा होगा।
आपके रहते हुए बुरा हो सकता है क्या? स्वराज, आप भी विवाह की तैयारियां देख लीजिए, मेहमान आते ही होंगे। जी भाई।
स्वराज, कनक से कहो कि उसे Sunaina के शरीर को अकेले ही जलाना होगा। अगर हमने Adhiraj की बात नहीं मानी तो उसे हम पर संदेह हो जाएगा। और हाँ, ध्यान से।
जी माँ।
Sunaina, हमने स्वराज और मंत्रलेखा को विवाह की तैयारी में लगा दिया।
अब बस उस नकली Sunaina का खेल खत्म करना है ताकि मैं अपने शरीर से उसके शरीर को बदल सकूं।
Sunaina, हमसे सहन नहीं हो रहा है।
उसे दंड जरूर मिलेगा, पर अभी सही समय नहीं है। अगर मंत्रलेखा को हमारे बारे में पता चल गया तो वो चौकन्नी हो जाएगी, फिर उसे पराजित कर पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
पराजित तो उसे होना होगा Sunaina, क्योंकि हम किसी भी शर्त में ना ही तुम्हें खो सकते हैं और ना ही मरने दे सकते हैं, कभी नहीं।
पंडित जी, सारी तैयारियां हो गई हैं?
हाँ हाँ रानी साहिबा, सारी तैयारी हो गई है।
देखना कोई कमी ना रह जाए। चलिए।
हमने कनक को आपका संदेश दे दिया है। वो बस कुछ ही देर में Sunaina के शरीर को जलाने वाली है।
और उसके साथ ही Sunaina और Adhiraj की प्रेम कहानी भी जलकर खाक हो जाएगी।
<coughs>
Adhiraj, आप कहाँ चले गए थे? मैं कब से आपकी राह देख रही थी। Adhiraj, आखिर वो रात आ ही गई जिसकी हम दोनों प्रतीक्षा कर रहे थे, हमारे मिलन की रात। क्या हुआ Adhiraj, आप क्या सोच रहे हैं?
हाँ, इस विवाह के बारे में
आप खुश तो हैं ना?
बहुत खुश हूं। आखिर तुम जैसी जीवन संगिनी पाकर कौन ना खुश हो सकता है?
तो फिर ठीक है, आप भी तैयार हो जाइए, विवाह का मुहूर्त आरंभ हो चुका है।
तो तुम्हें मेरी सच्चाई के बारे में पता चल गया? अभी मंत्रलेखा को जाकर बताकर आती हूँ।
कहाँ जा रही है दुष्ट आत्मा? तुझे क्या लगा तू मेरे Adhiraj को बुराई की ओर ले जाएगी? शायद तू ये भूल रही है, जिसके अंदर अच्छाई के बीज हो वो आसानी से बुराई को पनपने नहीं देते।
तुझे क्या लगा था तेरे झूठ का मुखौटा कभी नहीं उतरेगा? अब बहुत हो गया तुम्हारा अभिनय, अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता।
आखिर तुम्हारी अंतिम विदाई की घड़ी आ ही गई Sunaina. वैसे नरक में जाके Chandralekha से जरूर कहना कि कनक उसे बहुत याद करती है, क्योंकि मेरे माँ के विनाश का कारण वही थी ना, इसलिए उसे भुलाना इतना आसान नहीं होगा। अब तो तुम यूं ही भटकती रहोगी भूत बनकर, क्योंकि काली शक्तियों के अलावा ना तो कोई तुम्हें देख सकता है और ना ही सुन सकता है।
हे अम्बे माँ, मेरी मदद करो।
मित्र बनकर क्या शत्रुता निभाई है तूने कनक। और मुझे देखो, मैं तो भूल ही गई कि तुम शैतानों के पास ना ही हृदय होता है और ना ही भावना।
हृदय तो है Sunaina, पर उस हृदय में सिर्फ और सिर्फ Adhiraj बसता है, जिसे तुमने मुझसे छीन लिया। बचपन से मैंने Adhiraj से विवाह करने का सपना देखा और तुमने उस सपने को जलाकर खाक कर दिया। और अब देखना मैं कैसे तुम्हारे शरीर को जलाकर खाक करती हूँ। फिर मेरे और Adhiraj के बीच में कोई भी नहीं आएगा, कोई भी नहीं।
तेरा ये सपना भी कभी पूरा नहीं होगा कनक।
तो ठीक है, मैं अभी दूसरी मशाल लेकर आती हूँ और तुझे खाक करती हूँ। तब तुझे समझ में आएगा कि काली शक्तियों से उलझना बच्चों का खेल नहीं है।
Sunaina, अब तुम जल्दी से अपने शरीर में प्रवेश करो, जल्दी।
सारी मशालें बुझी हुई हैं। उसे क्या लगता है मशाल बुझाने से वो बच जाएगी? मैं भी दूसरी मशाल लेके आती हूँ।
प्रणाम नानी।
खुश रहिए।
जल्दी करो Sunaina, हमारे पास समय बहुत कम है।
Sunaina, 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 अपनी आंखें खोलो। Sunaina, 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 अपनी आंखें खोलो। Sunaina, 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 अपनी आंखें खोलो। Sunaina, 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 जल्दी करो Sunaina, कनक कभी भी लौटती होगी। तुम्हें वस्त्र बदलने और इस नकली Sunaina के शरीर को चिता पर भी रखना है। जल्दी करो, हमारे पास समय बहुत कम है।
राजा साहब और Sunaina दीदी अभी तक नहीं आए।
हम देख कर आते हैं।
स्वराज, आप रुकिए, हम देखकर आते हैं। आप मेहमानों का ध्यान दीजिए।
जी माँ।
हमें जाकर देखना होगा कि कनक ने Sunaina का शरीर जलाया कि नहीं।
वंदना, ये तारा कहीं नजर नहीं आ रही है।
उसकी ना तबीयत खराब है, वो आती होगी थोड़ी देर में।
अलविदा Sunaina. <laughs>
Sunaina, आज से बुराई के अंत का आरंभ हो गया है।
हाँ Adhiraj, आज सिर्फ एक काली शक्ति की निशानी समाप्त हुई है। वो दिन दूर नहीं जब सारी काली शक्तियां हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी।
तुमने सही कहा Sunaina, इस महल पर, हम पर अब बुरी शक्तियों की परछाई भी नहीं पड़नी चाहिए। और हम कल ही उस मंत्रलेखा को भरे दरबार में फांसी पे चढ़ाने का आदेश देंगे।
नहीं Adhiraj, अभी नहीं। हमें उस मंत्रलेखा की शक्तियों का जरा सा भी अंदाजा नहीं है, इसलिए हमें बल नहीं बुद्धि का प्रयोग करना होगा। और हाँ Adhiraj, उस मंत्रलेखा को भनक तक नहीं लगनी चाहिए
कि आपने नकली Sunaina का विनाश किया है और मुझे बचाया है।
अब मैं उस निशाकिनी के साथ नकली Sunaina बनकर उसकी हर चाल पर नजर रखूंगी।
हमें सही समय की प्रतीक्षा करनी होगी।
किस बात की प्रतीक्षा Sunaina?
वो Adhiraj बाहर घूमने जाने की बात कर रहे थे, तो मैंने उनसे कहा जब तक रानी माँ ठीक नहीं हो जाती तब तक हमें प्रतीक्षा करनी होगी। सही कहा ना मैंने मासी?
हाँ बिल्कुल। आप अब तक तैयार नहीं हुए? बाहर मेहमान आ चुके हैं और सब इंतजार भी कर रहे हैं। विवाह के समय का मुहूर्त भी हो चुका है, आ जाइए।
जी मासी, हम भी तैयार हो जाते हैं। चलें Sunaina?
Sunaina,
वाह दीदी, तुम तो एकदम पूनम का चांद लग रही हो।
नहीं, हमारी Sunaina दीदी चांद से भी ज्यादा सुंदर है।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु देवो सर्वकार्येषु सर्वदा। कन्या को बुलवा लीजिए।